सर्व पर्वों का सरदार देता है आनंद अपार, लाता है भाव में जोर, उसकी महिमा है और। मौज मस्ती के पर्व हैं। हर एक तिथि का एक एक पर्व होता है। लौकिक पर्व अपने अतिचार स्तोत्र में बताया गया है। प्रथमा गुड़ी पड़वा मनाया जाता है, दूज भाई दूज, तीज अखा तीज, चौथ गणेश चतुर्थी, पंचमी नाग पंचमी, छठ रांधण छठ, सप्तमी शीतला सप्तमी, अष्टमी गोकुलाष्टमी, नवमी रामनवमी, दशमी विजयादशमी, ग्यारस भीम ग्यारस, बारस वाघ बारस, वाघ वाणी सरस्वती वाघ बारस, तेरस धनतेरस, चौदस काली चौदस, अमावस्या दिवाली। अपने अतिचार में है ये सब, मैंने कुछ नया नहीं कहा, परंतु लौकिक पर्व उसे कहा जाता है। फिर तो आप पर्युषण को भी लौकिक पर्व बना सकते हो, जिसमें सिर्फ व्हाट्सएप मैसेज ही घूमता है कि क्या-क्या खाने के लिए पर्युषण में बनाया जा सकता है। मुझे अभी गाड़ी में आते समय विचार आया कि जैसे खाने की चीज़ों के नाम का एक व्हाट्सएप घूमता है, हर रोज़ क्या-क्या खाना बना सकते हैं, वैसे ही आराधना के लिए भी घूमना चाहिए। आज कुछ तपस्या करें, आज भक्ति में वृद्धि करें, आज सत्संग करें, आज ब्रह्मचर्य का आठ दिनों का व्रत ग्रहण करें। बात सही है, क्योंकि ये मौज मस्ती का पर्व नहीं है, साफ सफाई का पर्व है। इस काल में शायद आपके घर दिन में एक बार झाड़ू पोछा तो होता होगा। घर की साफ सफाई आप साल में एक बार तो करते होंगे ना? तो हर रोज साधक तो अपनी शुद्धि करता ही है, परंतु ये पर्युषण पर्व एक ऐसा संकेत लेकर आता है कि हर रोज इतनी जागृति नहीं रख पाए हो तो इन आठ दिनों में तो साफ सफाई कर दो। पर्युषण परिऊषण चारों तरफ से पर्व प्रकार से स्वयं के निकट आओ, भक्ति से, सत्संग से, तप से, जप से, कोई भी प्रकार से, पर आत्मभाव की शुद्धि वृद्धि करो। तो नदियों में जैसे गंगा श्रेष्ठ है और समुद्रों में जैसे स्वयंभू रमण समुद्र श्रेष्ठ है, पर्वतों में जैसे मेरु श्रेष्ठ है और फूलों में जैसे कमल, वृक्षों में जैसे चंदन, प्राणियों में जैसे हाथी श्रेष्ठ है, वैसे ही पर्वों में है पर्युषण। अभी से ही वो दृश्य देखो कि संवत्सरी को हम कितने शुद्ध हो गए होंगे। पुनः प्रारंभ का बटन दबेगा।
कितने समीकरण टूटेंगे, गलत समीकरण, मिथ्या मान्यताएं टूटेंगी। प्रेरणा से कितनी सच्ची उमंग जागेगी। तो एक बार एक व्यक्ति को वीजा लेना था यूके का, तो उसके अधिकारी के पास जाता है, तो वो कहता है कि अभी दो तीन महीनों तक कुछ होगा नहीं, कोई कार्यवाही, कोई नया वीज़ा हम जारी नहीं करने वाले हैं, कुछ नहीं। तो आप अपना जो भी है पूरी फाइल लेकर गया था, ले जाओ, दो तीन महीने अभी कुछ नहीं होने वाला है। उसने इतना ही पूछा कि अच्छा तो कब? तो कहते हैं कि तीन महीने के बाद बोला ना। तो पूछता है कि कहाँ और कितने बजे? उसने कहा दे दो तुम्हारी फाइल। तीन दिनों में उसका वीज़ा जारी कर दिया। कि जिसे इतनी ज़्यादा उमंग है कि भले तीन महीने राह देखनी पड़े, पर तीन महीने के बाद मैं कहाँ और कितने बजे ये फाइल लेकर आऊं, दस बजे या ग्यारह बजे, उसका उत्साह देखकर। तो पर्युषण की आराधना को आप केवल समय से नहीं मापना, उत्साह की दृष्टि से कितनी कमाई कर रहे हो वो महत्वपूर्ण है। आपको भीतर काम करने की जरूरत है, भीतर देखो तो पर्युषण बनेगा।